Hello and welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं book keeping system के दूसरे पार्ट यानी double entry system के बारे में। तो आइए देख लेते हैं कि double entry system क्या होता है या किस तरीके से वर्क करता है, इसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, इन सारी चीज़ों को हम देख लेते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या double entry system, double entry system इसको हम क्या बोलते हैं? दोहरा लेखा प्रणाली। दोहरा लेखा प्रणाली क्या बोलते हैं? दोहरा लेखा प्रणाली। इसके जन्मदाता हैं यानी father of double entry system, father of double entry system Lucas Pacioli. कौन है? ल्यूकास पैसियोली। ठीक, सबसे पहले इन्होंने इसका जिक्र 1494 में किया था। कब किया था? ईयर 1494। क्या था? 1494। ठीक, अब ये जान लेते हैं कि double entry system मेनली होता क्या है। किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के दो पहलू हो सकते हैं। पहली, पहला पहलू क्या होता है? Receiving of the value, receiving of the value, और दूसरा है गिविंग ऑफ द वैल्यू। क्या है? गिविंग ऑफ द वैल्यू। ठीक, पहला कौन है? रिसीविंग ऑफ द वैल्यू, और दूसरा कौन है? Giving of the value. Receiving of the value यानी कि डेबिट, ठीक है, यानी जो पार्टी रिसीव करती है, डेबिट को हम शॉर्ट में डी आर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डी आर। और गिविंग ऑफ द वैल्यू यानी कि जो देता है वैल्यू, ठीक है, उसको क्रेडिट बोलते हैं। क्रेडिट, क्रेडिट यानी इसको सी आर बोलते हैं। ठीक है, इसमें मेनली हम ये कह सकते हैं कि double entry system में दो पार्टीज होती हैं। एक तो कोई भी ट्रांजैक्शन करने के लिए हम जानते हैं कि दो पार्टीज का होना कंपलसरी है, यानी दो टर्म का होना कंपलसरी होता है, एक तो रिसीवर और दूसरा गिवर। ठीक है, यानी कि इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि जो एक ही ट्रांजैक्शन है, डबल एंट्री का मतलब ये नहीं है कि एक ही ट्रांजैक्शन को दो बार रिकॉर्ड करना, दो अलग-अलग तरीके से रिकॉर्ड करना, ऐसा नहीं होता। लेकिन इसमें क्या है कि मेनली दो पार्टीज का होना कंपलसरी होता है और एक ही ट्रांजैक्शन को <clears throat> double entry system के रूल के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड करके रखा जाता है, यानी ट्रांजैक्शन के दोनों पहलुओं को रिकॉर्ड करके रखते हैं हम, ठीक है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि डबल एंट्री का मतलब क्या होता है कि एवरी ट्रांजैक्शंस क्या होता है, हम ये कह सकते हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि every transactions have dual effect. क्या होता है कि every transactions have dual effect, यानी कि सारी ट्रांजैक्शंस का डबल इफेक्ट होता है, यानी एक डेबिट पार्टी होती है और दूसरी क्रेडिट पार्टी होती है किसी भी ट्रांजैक्शंस को करने के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि double entry system तो समझ आ गया। अब इसको double entry system पे काम करने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं जिनको हम फॉलो करते हैं, यानी कुछ चीज़ें होती हैं जो इसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं जिसके थ्रू ही हम double entry system पे काम करते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि वो क्या स्टेप्स हैं। स्टेप्स और parts of double entry, double entry system, ठीक है, जिसमें से सबसे पहला है ओरिजिनल रिकॉर्ड। क्या है? ओरिजिनल रिकॉर्ड, यानी कि जिसमें क्या होता है कि जो भी हमारी डेली बेसिस की ट्रांजैक्शंस होती हैं उसको हम ओरिजिनली रिकॉर्ड करके रख लेते हैं, यानी जो इसको हम और क्या बोल सकते हैं, जर्नल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जर्नल एंट्री भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जर्नल एंट्री, ठीक है, या प्रिपरेशन ऑफ जर्नल्स, या फिर क्या बोल सकते हैं, प्रिपरेशन ऑफ जर्नल्स। जर्नल को हिंदी में क्या बोलते हैं? जर्नल हम आगे पढ़ेंगे, जर्नल हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, लेकिन जर्नल को यहाँ पे हम नहीं पढ़ा सकते पूरा क्योंकि यहाँ पे ये थोड़ा बड़ा पड़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जर्नल को हिंदी में क्या बोलते हैं? रोज नामचा। क्या बोलते हैं? रोज नामचा। इसको हम अलग से अलग टॉपिक में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहली चीज हम क्या करते हैं, कोई भी ट्रांजैक्शंस का ओरिजिनल रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। दूसरी चीज है क्लासिफिकेशन। फिर क्या करते हैं? क्लासिफिकेशन।
यानी वर्गीकरण, ठीक है। ओरिजिनल रिकॉर्ड का मतलब ये भी होता है कि जैसे मान लीजिए हमारा छोटा बिजनेस है, मान लीजिए हम छोटा बिजनेस कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में सिर्फ जनरल एंट्री करके हम काम चला सकते हैं कि डेली बेसिस की जो भी हमारी ट्रांजैक्शंस होती हैं उसको हम रिकॉर्ड करके रख लेते हैं और उसका यूज़ हम कर लेते हैं अगर हमें ज़रूरत पड़ती है तो। कब, किस कंडीशन में? जब हमारा बिजनेस छोटा होता है। और जब हमारा बिजनेस बड़ा हो जाता है एक लेवल के बाद, हम ये चीज़ें रिकॉर्ड करके कम्प्लीटली नहीं रख सकते या नहीं स्टोर करके रख पाते, तो उस कंडीशन में हमें उसको क्लासीफाई करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे मान लीजिए सेल्स, परचेज, पेमेंट, अलग-अलग चीज़ों की अलग-अलग सौ, दो सौ, पाँच सौ ट्रांजेक्शन्स हैं या मोर देन उससे हैं, ठीक है, या उससे बहुत सारी ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स हैं, दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार ट्रांजेक्शन्स आप रिकॉर्ड करते हैं, तो उसके लिए हमें क्लासिफिकेशन करने की ज़रूरत पड़ती है। तो क्लासिफिकेशन यानी कि लेजर बनाना, क्या क्लासिफिकेशन यानी कि लेजर्स बनाने, ठीक है। तो लेजर बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हर जो भी हमारे जो भी जनरल एंट्री के अंदर जो भी लोग आते हैं, जो भी ट्रांजेक्शन्स होती हैं, उनके क्या होते हैं, अलग-अलग खाते बना दिए जाते हैं। तो इससे हमें कोई भी चीज़ एक्सेस करने में आसानी होती है, ठीक। क्लासिफिकेशन हो गया, यानी कि हमने क्या किया, लेजर बना दिया। लेजर बनाने के बाद यानी कि क्लासिफिकेशन हो गया। क्लासिफिकेशन होने के बाद हम क्या करते हैं, समरी बनाते हैं। वर्गीकरण करने के बाद हम क्या करते हैं, समरी बनाते हैं। क्या बनाते हैं, समरी। समरी यानी कि ट्रायल बैलेंस। क्या बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस, ठीक है, ट्रायल बैलेंस बनाते हैं। ट्रायल बैलेंस का मतलब क्या होता है कि जब जो भी हमारी अर्थमेटिकल एरर है, कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, कौन सी ट्रांजैक्शन गलत हुई है, इस तरीके की जो भी चीज़ें होती हैं अर्थमेटिकल एरर्स को चेक करने के लिए मेनली हम क्या बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, ठीक है। तो यानी कि हमने क्या किया, सबसे पहली चीज़ जनरल एंट्री कर ली, रिकॉर्ड कर लिया, या उसके बाद क्लासिफिकेशन कर लिया, देन हमने समरी भी बना दी, ठीक है। यानी ट्रायल बैलेंस भी हमने, हमने मेंटेन कर लिया कि कौन सी चीज़ें क्या है, एसेट्स क्या है, लाइबिलिटीज़ क्या है, ये सारी चीज़ें हमने क्लासीफाई कर दी, या कितना सेल हुआ है, कितना परचेज हुआ है, ये सारा कुछ हमने बना लिया, ठीक, समरी बना ली। इसके बाद आता है लास्ट हमारा फाइनल अकाउंट। लास्ट हमारा क्या आता है, फाइनल अकाउंट, या बोल सकते हैं preparation of, preparation of final account.
यानी कि हम क्या बनाते हैं इसमें फाइनल अकाउंट के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, हमारा प्रॉफिट लॉस बनाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं और उसके बाद बैलेंस शीट बनाते हैं, ठीक है। प्रॉफिट लॉस ये सब बनाने से हमें क्या पता चलता है कि हमारी जो हमारी जो कंपनी है उसकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है प्रेजेंट टाइम में, कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, हमारा कितना व्यापार की क्या चीज़ें हैं, वो सारा कुछ हम जान पाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने चार चीज़ें सीखी, क्या क्या double entry system, चार, ये ये सारी चीज़ें जो कुछ भी होती हैं ये double entry system के रूल के अकॉर्डिंग ही ये की जाती हैं, ठीक है। तो double entry system में सबसे पहली चीज़ हम जनरल एंट्री बनाते हैं, दूसरा चीज़ की हम क्लासिफिकेशन करते हैं यानी लेजर्स बनाते हैं, और तीसरी चीज़ हम ट्रायल बैलेंस बनाते हैं यानी जो भी एरर्स होती हैं उनको चेक करते हैं, फाइंड करते हैं और इरेज करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्या करते हैं, हम ट्रायल बैलेंस बनाते हैं और लास्ट में हम क्या बनाते हैं, फाइनल अकाउंट बनाते हैं। फाइनल अकाउंट के साथ साथ ही हम उसके अंदर में प्रॉफिट लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनाते हैं या ट्रेडिंग अकाउंट हमारा जो है वो सारा कुछ बना के, ताकि हमें सारी अपनी कंपनी की जो भी फाइनेंशियल पोजीशन है उसका पता कर सकें या फिर उसको जज कर सकें कि हमारी इस टाइम पे क्या स्टेज है या क्या फाइनेंशियल पोजीशन है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आगे हम अपनी अगली वीडियोस में और भी टॉपिक्स के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें। आशा करते हैं आप लोग को हमारी वीडियो समझ में आ रही होगी। अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।